हलो BSC 3rd year students, कैसे हैं आप सभी लोग, उमीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे My name is Aashish Giri, आज किस वीडियो के अंदर हम डिसकस करेंगे BSC 3rd year Geology के 5th semester के 2nd paper में आपका theoretical paper आता है Diversity of Caudates and Comparative Anatomy Students, इस semester से already मैं कई सारी important videos cover कर चुका हूँ जो कि आपके exam paper के लिए most important है तो अगर आप उन videos को देखना चाहते हैं तो channel के अंदर जाकर देख सकते हैं या फिर इसी video के description box में आपको एक link मिलेगा जैसे ही आप उस link पर click करेंगे, आप direct उस playlist तक पहुँच जाएंगे students इस semester से पिछली वीडियो के अंदर हमने cover किया था bellonoglossus के digestive system के बारे में इस वीडियो के अंदर हम cover करेंगे एक most important topic bellonoglossus के respiratory system के बारे में यादि आपके exam paper में long question में पूछा जाता है bellonoglossus के respiratory system के बारे में आते हैं heading डाली जे respiratory system so first of all question ये आता है कि what is respiratory system ये जो respiratory system है जिसे हम हिंदी में सौसन तंत्र बोल रहे हैं ये है क्या अब जैसे हम human का example लेते हैं हम लोग सास लेते हैं सास के माध्यम से हमारी body के अंदर gaseous exchange होता है हम लोग oxygen को ग्रहन करते हैं carbon dioxide को बाहर निकालते हैं लेकिन इस gaseous exchange के लिए हमारी body में particular organs बने हुए हैं जो कि इस पूरे physiology को perform करते हैं जिनकी मदद से हमारी body में gaseous exchange हो पाता है ये सारे organs मिल करके एक system बनाते हैं जिसे हम respiratory system बोलते हैं जैसे हमारी body में lungs होते हैं फेफड़े होते हैं यह बहुत important function प्ले करते हैं respiratory system के अंदर इसके लवा nose है यानि हमारी body के अंदर भी organs है तो इसी प्रकार से यह जो balanoglossus है यह भी सांस लेता होगा इसकी body में भी gaseous exchange होता होगा इसकी body में भी respiratory organs होते होंगे तो वही हम discuss करेंगे इसकी body में जो respiratory system है वो किस प्रकार का है तो heading दा लिजे students respiratory organs balanoglossus के स्वसन अंग में निम्र प्रकार है number first एक तो है branchial pharynx एक होता है branchial set यह दो important structures होती है respiratory system के अंदर सबसे पहले हम define करते हैं कि यह जो branchial pharynx है यह है क्या pharynx का प्रस्ट भाग यानि जो dorsal भाग होता है वो स्वसन का काम करता है respiration का work करता है या function करता है इसकी प्रस्ट दिवार में दोनों और U shape की U आकार के क्लोम छिद्रों की दो कतारे होती है जन्तु के आकार में व्रद्धी के साथ-साथ यानि जैसे-जैसे belenoglossus growth करता रहता है यानि कि यह जैसे-जैसे बड़ा होता रहता है इसकी संख्या बढ़ती रहती है राइट किनकी बात करें हम जो क्लोम दरारे होती है इनकी संख्या बढ़ती रहती है प्रते क्लोम दरार U-shape की होती है तथा इसकी दोनों भुजाएं टंग बार द्वारा separate रहती है इनकी प्रथक रहती है टंग बार खोकली होती है तथा इसकी cavity में सीलोम होती है प्रते क्लोम दरार branchial sac या gill punch में खुलती है सनलगन क्लोमों के बीच में दिवारों को हम बोलते है gill septa gill septa जो होते है वो ठोस होते है solid होते है तथा इनमें सीलोम नहीं होता है आगे नोडाउन करेंगे students प्रते क्लोम कोस्ट की दिवार जो होती है वो काईटीन की तीन छड़ो द्वारा सधी रहती है ये छड़े निवन प्रकार की है तथा M के रूप में स्थित होती है इसके बारे में लिखेंगे यह चड़ क्लोम पटों में स्थित होती है यह M की मद्य भुजा बनाती है तथा इसका निचला सीरा जो होता है वो द्री शाखित होता है इसके बाद नंबर सेकेंड आती है सेकेंडरी बार हमने देखा नंबर फर्स्ट मेडियन प्राइमरी बार दूसरा होता है सेकेंडरी बार सेकेंडरी बार की बात करें तो इसमें आप लोग लिखेंगे संख्या में दो होती हैं ये टंग बार में इस्थित होती हैं तथा M की लेटरल भुजाएं बनती हैं तो बैलोनोग्लोसस के रैस्पारेटरी सिस्टम के अंदर ये आपको दो डाइग्राम्स देखने को मिलेंगे और यही डाइग्राम्स आपको एक्जाम पेपर में बनाना होगा यदि 5 नमबर में या 7 नमबर में आपसे बैलोनोग्लोसस का रैस्पारेटरी सिस्टम पूछा जाता है डाइग्राम नमबर A में जो आप देख रहे हैं ये बैलोनोग्लोसस का जो फेरिंग से उसकी लेटरल दिवार है जिसमें ध्यान से देखेंगे कौन कौन से स्ट्रक्चर है ये आपका टंग बार रहता है ठिक ये इसका गिल सेप्टन कहलाता है और ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई पड़े हैं ये हैं बोलेंगे ब्रेंक्यल स्कूलेटल राइट और ये इसका ब्रेंक्यल सेक प्रेजेंट रहता है तो ये कुछ इंक्टेट्चर रहती है उसके बाद जो आप लोग सेकिंड डाइग्राम देख रहे है ये इसी के part का एक थोड़ा सा magnifying view है थोड़ा बड़ा करके इसको दिखाए गया है और इसको click किया गया है इस picture को इसको अगर आप लोग ध्यान से देखें तो ये जो आपको structure दिखाए दे रहे road की तरह ये gillslits रहती है इसके बाद ये आपका tongue रहता है और ये जो आपको structure दिखाए पड़ रही है इसे हम बोलेंगे synaptically ठीक है और ये जो आपको दिखाए दे रहा है ये secondary gill bar कहलाता है इसके बाद ये जो आपको structure दिखाए दे रही है इसे हम बोलेंगे primary gill bar जिसे हम भी हमने explain किया था ठीक है गिल पंच या ब्रेंकियल सेक में खुलती है जो पुने क्लोम छिद्र द्वारा बाहर खुलता है प्रते क्लोम सेक जो होता है वो देह भिति यानि जो बोडी वाल होती है एवं फैरिंग्स के बीच में खुलता है आगे लिखेंगे student ये छड़े यानि के जो रोड्स होती है ये ट्रांसफर्स कनेक्टिव्स द्वारा एक दूसरे से जुड़ी रहती है जैसा कि हमने अभी जस्ट डाइग्राम में भी देखा था और ये कनेक्टिव्स को हम बोलते हैं साइनेप्टिक्यूली जैसे कि यहां पर हम डाइग्राम में अगेन देख सकते हैं ये आपस में कनेक्टिव्स रहती है इन्हें बोला जाता है साइनेप्टिक्यूली ठीके इसके बाद students आप लोग आगे नोडाउन करेंगे क्लोम कोस्ट जो होते हैं वो रूधी द्वारा समभीत रहते हैं तथा क्लोम दरारों में सीलिया होते हैं अब हम देखते हैं students mechanism of respiration यानि के respiratory organ को explain करने के बाद डाइग्राम बनाने के बाद हमें इसका mechanism देखना होगा कि इसमें respiration होता कैसे है तो लिखेंगे students क्लोम दरारों के सीलिया द्वारा जल की धारा उत्पन होती है यानि सबसे पहले water current को create के जाता है उसके बाद mouth के द्वारा ग्रसनी में प्रवेश करने के बाद यानि कि हम water की बाद कर रहे हैं पानी जो होता है वो mouth के द्वारा ग्रसनी में प्रवेश करने के बाद यह है क्लोम कोस्ट में आती है और अंत में क्लोम छिदरों से बाहर निकल जाती है टंग बार जो होते हैं वो अत्यदिक समवीत होते हैं तथा गैसों की अद्ला बदली में साहता करते हैं यानि कि gaseous exchange में यह help करते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर students हम discuss करेंगे blood vascular system, respiratory system इतना ज़्यादा important नहीं है, इतना ज़्यादा exam paper में पूछा नहीं जाता है, लेकिं ये जो blood vascular system और digestive system, ये दोनों के दोनों most important है, इसको अच्छे से आप लोग prepare कर लेना, so students मिलते हैं next video में, bye bye, tata.